Hello friends and once again welcome back to my channel MNS Preparation 2021. So today's chapter is BODY FLUIDS and CIRCULATION and ये पार्ट वन है क्योंकि आप लोग कह रहे थे वीडियोस बहुत बड़ी हो जा रही है तो I am trying कि एक दो पार्ट कर करके हाफ एंड हाफ में ख़त्म कर दिया जाए। Okay so BODY FLUIDS and CIRCULATION ये आज हम लोग पार्ट वन कर रहे हैं। नेक्स्ट पार्ट जल्द ही आ जाएगा एंड जो अप्रैल का मैं आपको करंट अफेयर्स करा रही थी उसमें मैंने आपको पार्ट वन करा दिया है, part two will be soon. Okay so let's start. Actually BODY FLUIDS and CIRCULATION क्या होता है, हमारे बॉडी में अगर फ्लूइड्स यानी कि जो लिक्विड्स होते हैं जिनके पास टेंडेंसी होती है फ्लो करने के लिए, अगर हमारे पास वो होगा तभी हमारे बॉडी में कोई भी चीज़ लाइक वाटर वगैरह सब सर्कुलेट हो सकता है, ठीक है। अगर हम सिंपलर ऑर्गेनिजम्स की बात करें जैसे कि स्पॉन्जेस या सीलेंट्रेट्स, उनमें सर्कुलेट करने के लिए वाटर उनकी बॉडी कैविटीज़ होती है एंड उनका जो स्ट्रक्चर होता है वो कुछ ऐसा होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें यहाँ पे आ, कोई सीलेंट्रेट है और यहाँ से क्या होगा, पानी यहाँ से एंटर करेगा और यहाँ से एग्जिट कर जाएगा और ये पूरा बॉडी कैविटी होता है, ठीक है। तो उनका जो स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा सिंपलर होता है, बट हमारे बॉडी जो है वो कॉम्प्लेक्स है एज यूजुअल हायर ऑर्गेनिजम्स की। तो इसमें ना कुछ ऐसी BODY FLUIDS होती है जिसकी वजह से सर्कुलेशन होता है, उसमें से मोस्ट कॉमन जो है वो है ब्लड। तो अभी हम लोग पढ़ते हैं ब्लड के बारे में। Blood is the most commonly used body fluid by which they transfer water and other essentials in body. It is a special connective tissue consisting of fluid matrix, plasma and formed elements. तो ब्लड रिलेटेड आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये कैसे टाइप का टिश्यू है, तो ये एक कनेक्टिव टिश्यू है, आप यहाँ से बता सकते हो कि ये एक कनेक्टिव टिश्यू है, ठीक है। एंड आपसे पूछा जाएगा इसमें कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं, तो तीन एलिमेंट्स होते हैं, एक हो गया फ्लूइड मैट्रिक्स, एक हो गया प्लाज्मा और एक हो गया फॉर्म्ड एलिमेंट्स, ठीक है। एक तो ब्लड हो गया जो ये सब यूज़ ट्रांसफ़र करने के लिए यूज़ किया जाता है कॉमनली, और दूसरा हो जाता है लिम्फ। लिम्फ जो है ये भी ट्रांसपोर्ट करने के काम आता है, बट कुछ सब्सटेंसेस को ही ये ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है। अगर आप ब्लड में से सेल्स को माइनस कर दोगे, like white blood cells, red blood cells, इन सबको हटा दोगे तो आपके पास जो बचेगा वो हो जाएगा प्लाज्मा, ठीक है। और अगर आप प्लाज्मा में से क्लॉटिंग फैक्टर्स माइनस कर दोगे जो कि टोटल थर्टीन होती है नंबर्स में, तो आपके पास बच जाएगा सीरम, ठीक है। एंड सीरम में क्या होता है, सीरम में एंटीबॉडीज़ होती हैं।
तो ये दोनों इक्वेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर blood minus cells is equal to plasma और प्लाज्मा माइनस क्लॉटिंग फैक्टर्स जो कि टोटल थर्टीन होती हैं is equal to serum, and serum में क्या होता है, एंटीबॉडीज होती हैं, ठीक है। नाउ प्लाज्मा की बात करें तो यहाँ से हमने प्लाज्मा में से क्लॉटिंग फैक्टर्स हटा दिए थे और वहीं पे अगर हम प्लाज्मा में डब्ल्यूबीसी को ऐड कर देते हैं, जो हमारे पास प्लाज्मा है जो कि हमें ब्लड माइनस सेल से मिला है, अगर हम इसमें डब्ल्यूबीसी को ऐड कर दे यानी कि वाइट ब्लड सेल्स को, तो हमें मिलेगा लिम्फ, एंड लिम्फ भी ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। नाउ प्लाज्मा के बारे में डिस्कस करते हैं। प्लाज्मा जो होता है स्ट्रॉ कलर्ड का होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा लाइट कलर सा, ऐसे light yellowish type, viscous fluid होता है, यानी कि थोड़ा थिक होता है। 55% ऑफ ब्लड जो है वो प्लाज्मा ही है, ठीक है। 50 ब्लड का पूरा 55% प्लाज्मा है और प्लाज्मा में 90 टू 92% जो है वो वाटर ही है और 6 से 8% जो प्लाज्मा का बचा वो आपका प्रोटीन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये चीज़ याद रखना होगा यहाँ पे कि प्लाज्मा जो है उसका 90 से लेके 92% मान लीजिए 90% लेके चलते हैं एक एवरेज, तो ये हो जाएगा वाटर प्लाज्मा में और बाकी का जो 10% बचा वो आपके प्रोटीन्स हो जाते हैं। तो ये कौन से प्रोटीन्स होते हैं? इन प्रोटीन्स के नाम है फिब्रिनोजन, ग्लोब्यूलिन्स एंड एल्ब्यूमिन्स, ठीक है। फिब्रिनोजन्स, ग्लोब्यूलिन्स जिसे हम अल्फा ग्लोब्यूलिन्स भी कहते हैं, एल्ब्यूमिन्स जो कि सबसे लार्जेस्ट प्रोटीन है, ये तीनों प्लाज्मा में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। तो अब फिब्रिनोजन के बारे में देखते हैं। फिब्रिनोजन नीड्स फॉर क्लॉटिंग और कोगुलेशन ऑफ ब्लड। फिब्रिनोजन हमें क्यों चाहिए, चाहिए होता है? ब्लड के कोगुलेशन में। कई बार ये भी क्वेश्चन आता है कि कौन सा विटामिन चाहिए होता है ब्लड के कोगुलेशन में, तो आपका आंसर वहाँ पे हो जाएगा विटामिन के। लेकिन आपसे यहाँ पे पूछा कौन सा प्रोटीन चाहिए होता है ब्लड कोगुलेशन में, तो आप लिखेंगे फिब्रिनोजन। ये क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। The protein which is needed for clotting and coagulation of blood is called fibrinogen. Then globulins, ये हमारे डिफेंस मैकेनिज्म के लिए होता है, हम लोग को प्रोटेक्ट करने के लिए होता है। लास्ट है हमारा एल्ब्यूमिन्स, जो कि ऑस्मोटिक बैलेंस को, प्रेशर को, अ, अ, बैलेंस करना काम होता है इसका, एल्ब्यूमिन्स का, ठीक है। तो हमने देखा स्टार्टिंग से ब्लड हो गया, ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू है, इसमें तीन चीज़ें होती है, fluid matrix, plasma and formed element. Fluid matrix कुछ उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। प्लाज्मा।
प्लाज्मा में हमने देखा कि अगर ब्लड माइनस सेल करेंगे तो प्लाज्मा हो जाएगा और प्लाज्मा में से क्लॉटिंग फैक्टर्स जो कि कितने होते हैं टोटल थर्टीन होते हैं, वो माइनस करेंगे तो सीरम हो जाएगा। और अगर ब्लड माइनस सेल से जो हमें प्लाज्मा मिला है उसमें हम डब्ल्यू बी सीज को ऐड कर देंगे यानी कि वाइट ब्लड सेल को, तो हमें मिलेगा लिम्फ। ठीक है, ये बात हो गई थी। प्लाज्मा जो है ये स्ट्रॉ कलर्ड का होता है, विस्कस फ्लूइड है। ब्लड का 55% जो है वो प्लाज्मा ही है। प्लाज्मा में 90 से लेकर 92% तक वाटर होता है, बाकी का 6 टू 8% प्रोटीन होता है। और वो कौन से प्रोटीन्स होते हैं? Fibrinogen, globulins, albumins. Fibrinogen clotting के लिए काम आता है या कोगुलेशन ऑफ ब्लड के काम आता है, ग्लोब्यूलिन्स डिफेंस मैकेनिज्म के लिए, और एल्ब्यूमिन ऑस्मोटिक बैलेंस करता है। ठीक है, नाउ हमने यहाँ पे देखा था कि फ्लूइड मैट्रिक्स, प्लाज्मा और फॉर्म्ड एलिमेंट। प्लाज्मा पे हमने डिस्कस कर लिया है। Now we'll move to formed elements. तो फॉर्म्ड एलिमेंट जो होती है ना, 45% जो होती है वो फॉर्म्ड एलिमेंट्स होती है ब्लड में। तो हमने देखा था प्लाज्मा कितनी परसेंट होती है ब्लड में, बात करें तो 55% प्लाज्मा होती है और 45% हमारी हो जाएगी क्या, फॉर्म्ड एलिमेंट्स। तो जब हम इसे ऐड करेंगे तो ये अपने आप 100% हो जाएगा। तो ठीक है, तो आपको एक चीज़ हमें यहाँ पे पता चल रही है कि अगर हम 100% ब्लड की बात करें, 100% ब्लड की बात करें तो उसमें से दो चीज़ें निकलेंगी। एक तो आपका प्लाज्मा हो जाएगा, प्लाज्मा जो कि कितना है 55%, ठीक है, और दूसरा हो जाएगा आपका फॉर्म्ड एलिमेंट्स, एफ ई लिख रही हूँ मैं, ये कितना है 45%, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखोगे। और इस फॉर्म्ड एलिमेंट्स में क्या क्या आ जाता है, आरबीसीज जिसे हम एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं, ल्यूकोसाइट्स हो जाएगा यानी कि डब्ल्यूबीसीज मतलब white blood cells and platelets, ठीक है, ये तीन चीज़ें आती हैं। तो हम पहले erythrocyte पढ़ेंगे यानी कि आरबीसी, फिर ल्यूकोसाइट्स और फिर platelets. Erythrocytes RBCs most abundant, सबसे ज़्यादा यही होता है। नो न्यूक्लियस, इसमें कोई न्यूक्लियस नहीं हो सकता होता है। तो आपसे पूछेगा ऐसा कौन सा फॉर्म्ड एलिमेंट है इसमें न्यूक्लियस नहीं होता है, तो आंसर इज एरिथ्रोसाइट्स। ये बाय कनकेव होता है शेप में, स्फेरिकल होता है। एंड अगर हेल्दी एडल्ट्स की बात की जाए तो 5 से 5.5 मिलियन तक आरबीसीज एक हेल्दी एडल्ट में देखने को मिलते हैं, मिलियन, ओके। फिर बात करते हैं कि होता क्या है, ह्यूमन मेल्स जो होते हैं, ये मेक्स नहीं होगा मेल्स होगा, ह्यूमन मेल जो होते हैं, जेंट्स जो होते हैं, उनमें ना आरबीसी ज़्यादा होती है, आरबीसी की मात्रा ज़्यादा होती है रेड ब्लड सेल की। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उनके पास एक ऐसा हार्मोन होता है जिसे हम बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन का क्या काम होता है? ये एरिथ्रोपोइटिन सिक्रीट करता है। क्या सिक्रीट करता है? एरिथ्रोपोइटिन। और ये ना बहुत ज़्यादा आरबीसीज डेवलप करता है ये एरिथ्रोपोइटिन, इसीलिए मेल्स में जो है आरबीसी ज़्यादा होती हैं। हमने देखा है आरबीसी, रेड ब्लड सेल, ये सब है क्या ब्लड में? हीमोग्लोबिन बोलते हैं। हीमोग्लोबिन होता है जिसकी वजह से हम सांस ले पाते हैं ना। तो हीमोग्लोबिन का जो हेमो है उसका मतलब होता है आयरन, एंड ग्लोबिन का मतलब होता है कॉन्जुगेटेड प्रोटीन, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि कौन सा एलिमेंट पस है हीमोग्लोबिन में, कौन सा आयरन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम क्या है, तो आप बोलोगे आयरन है, ठीक है। और ग्लोबिन का मतलब होता है कॉन्जुगेटेड प्रोटीन, कॉन्जुगेटेड जुड़ा हुआ टाइप प्रोटीन, ठीक है। और एक हेल्दी पर्सन जो है उसका 12 to 16 gram of haemoglobin in 100 M L of blood, मतलब 100 एम एल अगर आप ब्लड का लोगे, किसी पर्सन का आपने 100 एम एल ऑफ ब्लड लिया, 100 एम एल ऑफ ब्लड लिया किसी पर्सन का, और उसमें आपने पाया कि 12 से लेके 16 ग्राम तक हीमोग्लोबिन है, मतलब वो बंदा हेल्दी है, ठीक है, वो बंदा हेल्दी है। और यहाँ पे आरबीसी का life span, red blood cells जो होती है वो कितने दिनों तक, कितने साल, कितने महीनों तक ज़िंदा रहती है, तो उसका लाइफ स्पैन होता है 120 डेज़ का, ठीक है, 120 डेज़ तक वो रहती है। अब हम बात करेंगे ल्यूकोसाइट्स की, यानी कि वाइट ब्लड सेल्स, जो कि कलरलेस होता है, इसमें न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लिएटेड है, बट इनका नंबर कम होता है, आरबीसी से तो बहुत ही ज़्यादा कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा था तीन चीज़ें, आरबीसी, ल्यूकोसाइट, प्लेटलेट्स। आरबीसी हमने पढ़ लिया है, फॉर्म्ड एलिमेंट। ल्यूकोसाइट्स देख रहे हैं अब हम, जिसमें इसे डब्ल्यूबीसी भी कहा जाता है, कलरलेस होता है, न्यूक्लिएटेड होता है और लेजर इन नंबर्स, नंबर्स में बहुत ज़्यादा कम होता है। अगर हम ल्यूकोसाइट्स की बात करें, यानी कि डब्ल्यूबीसीज की बात करें, तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड होते हैं। एक होता है ग्रैन्युलोसाइट्स, एक होता है ए ग्रैन्युलोसाइट्स। ये ए ग्रैन्युलोसाइट्स में आता है, ठीक है, और एक बीच का होता है मोनोसाइट्स। तो ग्रैन्युलोसाइट्स के कितने पार्ट्स होते हैं हम उसे डिस्कस करेंगे, एंड ए ग्रैन्युलोसाइट्स के कितने पार्ट होते हैं उसे हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने लिखा है ल्यूकोसाइट टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, ग्रैन्युलोसाइट्स एंड ए ग्रैन्युलोसाइट्स। इसका मतलब क्या है ग्रैन्युलोसाइट्स का? अगर छोटी छोटी ऐसी मॉलिक्यूल्स जैसा अगर हमें कुछ फील होता है ना, ग्रैन्यूल्स बोलते हैं हम इसे, है ना, मतलब छोटा छोटा कुछ है, बहुत सारे छोटे छोटे चीज़ों को मिला के बना है, तो ग्रैन्युलोसाइट्स। और ए ग्रैन्युलोसाइट्स के ऊपर का जो ऐसे मान लीजिए अगर ये कोई है और ये पूरा प्लेन है इसके ऊपर का सरफेस, मतलब ये ए ग्रैन्युलोसाइट है, इसमें कुछ भी ऐसे उखड़ा उखड़ा सा नहीं होगा, प्लेन होगा, ठीक है। तो वो ए ग्रैन्युलोसाइट्स हो जाएगा। पहले हम ग्रैन्युलोसाइट्स को डिस्कस करेंगे, फिर ए ग्रैन्युलोसाइट्स को। ग्रैन्युलोसाइट्स तीन टाइप के होते हैं, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स, या सीनोफिल्स भी बोलते हैं इसे। बेसोफिल्स का एग्जाम्पल है यहाँ पे सेरोटोनिन, हेपरिन, हिस्टामिन। ये क्या है इसके बारे में आगे चल के पढ़ेंगे। न्यूट्रोफिल्स में आपको याद रखना है ये फर्स्ट डिफेंस ऑफ बॉडी है। अगर आपके बॉडी पे कोई भी बैक्टीरिया अटैक करता है तो सबसे पहले न्यूट्रोफिल्स को ही पता चलता है और यही आपकी बॉडी को सबसे पहले डिफेंस करने की कोशिश करता है, आपके बॉडी को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है। इओसिनोफिल्स का क्या काम है? कोई भी एलर्जी रिएक्शन होती है, एलर्जी वाली रिएक्शंस, लाइक आपने कुछ ऐसा खाया या कुछ ऐसा स्मेल कर लिया जो आपके बॉडी को पसंद नहीं है और आपका बॉडी उससे दूर भागना चाह रहा है, तो आपका बॉडी एक रिएक्शन दिखाएगा। फॉर एग्जाम्पल आपके स्किन पे वाइट पैचेस आ जाएँगे, या फिर आपको बहुत ज़्यादा छींक होने लगेगी, या आपके पूरे बॉडी में इचिंग होने लगेगी। तो ये किसके द्वारा किया जाता है? इओसिनोफिल्स के द्वारा किया जाता है, ठीक है। ये तीनों किसके एग्जाम, अ, पार्ट्स हैं? ग्रैन्युलोसाइट्स के। अब हम बात करेंगे ए ग्रैन्युलोसाइट्स। ए ग्रैन्युलोसाइट्स क्या होता है? लिम्फोसाइट्स को कहा जाता है, ठीक है। लिम्फोसाइट्स दो तरह के होते हैं, बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स। इनका भी काम इम्यूनिटी से रिलेटेड ही होता है। इनके बारे में आगे के चैप्टर्स या ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ वाले चैप्टर में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। बेसोफिल्स की यहाँ पे अब वापस से बात करें तो बेसोफिल्स जो होते हैं वो सबसे कम नंबर्स में पाए जाते हैं हमारे बॉडी में, ठीक है। ल्यूकोसाइट्स अगेन रिपीट कर देते हैं हम लोग। ल्यूकोसाइट्स है, ल्यूकोसाइट टू टाइप्स का, ग्रेन्युलोसाइट्स, ए ग्रेन्युलोसाइट्स। ग्रेन्युलोसाइट्स तीन टाइप्स के उसके अंदर, basophils, neutrophils, eosinophils and agranulocytes हो जाएगा लिम्फोसाइट्स, एंड लिम्फोसाइट्स होता है टू टाइप्स का, B lymphocytes and T lymphocytes, ठीक है। बेसोफिल्स की क्वांटिटी में बात करें तो सबसे कम नंबर्स में होते हैं, 0.5 से 1% ही होते हैं, मतलब ना की मात्रा में। न्यूट्रोफिल्स हो गया, ये सबसे ज़्यादा अबंडेंट होता है सेल्स में। पूरे W B C white blood cell की अगर बात करें, पूरे वाइट ब्लड सेल में 60 से 65% आपका न्यूट्रोफिल ही होता है। एंड न्यूट्रोफिल का काम भी तो इम्पॉर्टेंट होता है, क्या होता है? फर्स्ट डिफेंस ऑफ बॉडी, हमारे बॉडी का सबसे पहला डिफेंस, सबसे पहला अगर कुछ होगा हमारे बॉडी को तो सबसे पहले इसी को पता चलेगा, सबसे पहले यही प्रोटेक्ट करेगा, ठीक है। इओसिनोफिल्स का हमने देख लिया, ये टू टू थ्री परसेंट ही होता है, ये रेजिस्ट करता है इन्फेक्शंस को, एलर्जिक रिएक्शन से एसोसिएटेड है, ठीक है। और फिर है लिम्फोसाइट्स जो कि एक ग्रेन्युलोसाइट है, इसलिए यहाँ पे ए नंबर दिया मैंने। लिम्फोसाइट्स ए ग्रेन्युलोसाइट्स है, ये twenty two twenty five percent होता है और ये इम्यूनिटी के लिए होता है, मैंने आपको बताया इम्यून रिस्पॉन्स के लिए, ठीक है।
तो हमने तीन चीज़ें यहाँ पे कौन कौन सी देखनी थी? आरबीसी, ल्यूकोसाइट, प्लेटलेट्स। आरबीसीज यानी कि erythrocytes हमने देख लिया, ल्यूकोसाइट्स देख लिया। अब हम बात करेंगे प्लेटलेट्स की। तो प्लेटलेट्स है क्या? प्लेटलेट्स को एक और नाम से जानते हैं, वो क्या है? वो है थ्रोम्बोसाइट्स। प्लेटलेट्स या थ्रोम्बोसाइट्स दोनों का मतलब एक ही होता है। प्रोड्यूस्ड फ्रॉम मेगा कैरियोसाइट्स। अगर आपसे पूछे प्लेटलेट्स को कौन प्रोड्यूस करता है, ये कहाँ से प्रोड्यूस होता है, तो ये मेगा कैरियोसाइट से प्रोड्यूस होता है। और अगर प्लेटलेट्स का नंबर कम होने लग जाए तो एक बीमारी हो जाती है, डिसऑर्डर हो जाता है। डिसऑर्डर मतलब ग्रुप ऑफ डिजीजेस, बहुत सारे डिजीजेस, बहुत सारी बीमारियों को मिला के, डिजीजेस को मिला के बनता है एक डिसऑर्डर, ठीक है। एंड इस डिसऑर्डर का नाम है हीमोफीलिया। तो अगर आपके बॉडी के अंदर धीरे धीरे प्लेटलेट्स की कमी होती जा रही है तो हीमोफीलिया आपको डिसऑर्डर हो सकता है। इसके बारे में आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। Now ABO grouping की बात करते हैं। हमारे बॉडी के ब्लड ग्रुप्स हमेशा से हमें पता है ए ब्लड ग्रुप होता है, या तो पॉजिटिव ए पॉजिटिव या तो A negative. B blood group होता है बी पॉजिटिव या बी नेगेटिव। फिर ए बी होता है, ए बी पॉजिटिव होगा या ए बी नेगेटिव होगा। और ओ ब्लड ग्रुप होता है, ओ पॉजिटिव होगा या ओ नेगेटिव होगा, ठीक है। यही होता है, चार ब्लड ग्रुप्स होते हैं, ए बी, ए बी और ओ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका ब्लड ग्रुप ए है, ठीक है, अगर आपका ब्लड ग्रुप ए है तो जो ब्लड ग्रुप आपके, आपका होगा वही आपके ब्लड ग्रुप का एंटीजन भी होगा, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे समझाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका ब्लड ग्रुप ए है तो आपका एंटीजन भी एंटी ए होगा, ठीक है, एंटी ए। और क्योंकि ये ब्लड ग्रुप ए है और उसका एंटीजन भी ए है तो ये दुश्मन किसका होगा? बी का, ठीक है। तो जिस जिसमें भी बी प्रेजेंट होगा वो एंटी, एंटी ए के पास आ नहीं सकता, ठीक है। तो ये ब्लड ग्रुप बी को अंदर आने नहीं देगा। तो इसके पास एंटीबॉडी किसका होगा? एंटी बी, ठीक है। आप समझ रहे हो मेरे बात को? मैं वापस से एक्सप्लेन करती हूँ। अगर आपके पास ब्लड ग्रुप ए है तो आपके पास एंटीजन भी ए ही होगा और एंटीबॉडी जो है वो ऑपोजिट होगा एंटी बी, ठीक है। जो ब्लड ग्रुप वही एंटीजन, उसका एंटीबॉडी कुछ और, यानी कि ऑपोजिट, ठीक है। आपका ब्लड ग्रुप अगर यहाँ पे आप देख सकते हो, आपका ब्लड ग्रुप अगर बी है तो आपका एंटीजन भी बी होगा, लेकिन आपका जो एंटीबॉडी होगा वो एंटी ए हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका ब्लड ग्रुप ए बी है, ये चीज़ बहुत खास है ध्यान रखने वाली, अगर आपका ब्लड ग्रुप ए बी है तो ए है उसमें बी भी है, दोनों चीज़ें हैं, तो एंटीजन दोनों का होगा, ए का भी होगा बी का भी होगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ए का भी है बी का भी है, है ना।
लेकिन उसके पास एंटीबॉडी किसका होगा जब एंटीजन दोनों का है, तो किसी का भी एंटीबॉडी नहीं होगा। अब ग्रुप ओ की बात करते हैं तो इसके पास तो ना ए है ना बी है, तो एंटीजन किसी का नहीं होगा और एंटीबॉडी दोनों का होगा, एंटी ए भी होगा एंटी बी भी होगा। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन जो आएगा वो ये पूछा जाता है मेनली कि कौन सा ऐसा ब्लड ग्रुप है जिसके पास एंटीबॉडी ही नहीं है, तो ब्लड ग्रुप ए बी के पास कोई एंटीबॉडी नहीं है। और अगर आपसे ये भी पूछा जा सकता है ऐसा कौन सा ब्लड ग्रुप है जिसके पास एंटीजन नहीं है, तो ब्लड ग्रुप ओ के पास एंटीजन नहीं है। अगर आपको ये ग्रुपिंग समझनी है तो आपको सिर्फ इतना याद रखना होगा कि जो आपका ब्लड ग्रुप होगा वही आपका एंटीजन होगा और उसका ऑपोजिट आपका एंटीबॉडी होगा। जो ब्लड ग्रुप वही एंटीजन, जो ब्लड ग्रुप वही एंटीजन, जो ब्लड ग्रुप वही एंटीजन और जो ब्लड ग्रुप वही एंटीजन, ठीक है। ब्लड ग्रुप ओ में कोई एंटीजन नहीं होता है, ये इंपॉर्टेंट है। ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी किसने की थी? ABO grouping ये की थी कार्ल लैंडस्टीनर से। ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है नीट वगैरह के एग्जाम में भी, एंड बहुत इजी लेवल का क्वेश्चन है, MNS में भी आ सकता है। कार्ल लैंडस्टीनर है जिन्होंने ABO grouping की डिस्कवरी की थी। यूनिवर्सल डोनर मतलब एक ऐसा व्यक्ति या ऐसा ब्लड ग्रुप जो किसी को भी ब्लड दे सकता है। तो ओ नेगेटिव अगर आपका ब्लड ग्रुप है तो आप किसी को भी ब्लड दे सकते हो, लेकिन एक बात याद रखना, आप किसी से भी ब्लड ले नहीं सकते हो, क्योंकि आप ओ नेगेटिव हो तो आप सिर्फ ओ नेगेटिव वाले से ही ब्लड ले सकते हो। अगर आपको सबसे ब्लड लेना है तो उसके लिए आपको ए बी पॉजिटिव होना पड़ेगा। यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है, किसी से भी ब्लड ले सकता है, क्योंकि इसके पास एंटी ए भी है, एंटी बी भी है और इसके पास कोई एंटीबॉडी है ही नहीं, है ना। तो कोई एंटीबॉडी नहीं है तो किसी को मारेगा ही नहीं, तो इसीलिए ये यूनिवर्सल एक्सेप्टर है। ये आप यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव का ध्यान रखना। यूनिवर्सल डोनर मतलब देना, तो देने पे क्या होगा, नेगेटिव होगा, क्योंकि कम हो जाएगा हमारा ब्लड, तो नेगेटिव ऐसे याद रख लेना। एंड यूनिवर्सल एक्सेप्टर मतलब लेना, लेने से बढ़ेगा तो पॉजिटिव, ठीक है। Now R H grouping, R H grouping बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको आर एच ग्रुपिंग पूरा डिटेल में समझाती हूँ, आप यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा। ह्यूमंस है, ठीक है, ह्यूमंस ओरिजिनेट हुए हैं रीसस मंकी से। जैसे कि हमारा अगर ब्लड ग्रुप ए है तो हमारे अंदर कौन सा एंटीजन होता है, सेम एंटीजन। अगर ब्लड ग्रुप ए है तो एंटीजन ए होगा हमारे अंदर, है ना, और ब्लड ग्रुप बी है तो एंटीजन बी होगा हमारे अंदर, हमने यही पढ़ा, ठीक है। तो एक और एक्स्ट्रा एंटीजन कुछ कुछ ह्यूमन बीइंग्स में प्रेजेंट होता है जिसे हम बोलते हैं आर एंटीजन। अगर हमारे पास आर एंटीजन है तो हम आर एच पॉजिटिव कहलाएँगे।
और अगर हमारे पास आर एंटीजन नहीं है तो हम आर एच नेगेटिव कहलाएँगे। आपने मेंडल वाले एक्सपेरिमेंट, जो पी एक्सपेरिमेंट था, पी प्लांट वाला, उसमें आपने देखा होगा कुछ ऐसे फिनोटाइप और जीनोटाइप्स होते हैं। ये जीनोटाइप है, अगर आपके पास आर एच पॉजिटिव है यानी कि आपके पास आर एंटीजन है तो ये दोनों आपके पास जीनोटाइप्स हो सकते हैं, और अगर आपके पास आर एंटीजन नहीं है तो दोनों छोटा आर होगा आपके पास, आर एच नेगेटिव, ठीक है। एक बीमारी है erythroblastosis foetalis, ठीक है, बीमारी का नाम है erythroblastosis foetalis. ये कोई बीमारी नहीं कह सकते, ऐसा होता है। इसमें क्या होता है कि आर एच grouping की वजह से ये होता है। फॉर एग्जाम्पल, कोई, अ, अ, मेल है, उसके पास आर एच पॉजिटिव है, ठीक है, और कोई फीमेल है जिसके पास आर एच नेगेटिव है। इन दोनों की करा दी गई शादी। तो जब शादी कराई तो इसके पास, अ, आर एच पॉजिटिव है मेल के पास, तो उसके पास दो ही ऑप्शन रहेंगे फिनोटाइप के, वो रहेंगे या तो दोनों कैपिटल आर होगा या तो एक कैपिटल आर और स्मॉल are होगा। और अगर वो फीमेल है तो फीमेल आर एच नेगेटिव है तो दोनों स्मॉल are रहेगा। जब हम इनकी क्रॉसिंग कराएँगे, जब हम इनकी क्रॉसिंग कराएँगे तब आपको पता चलेगा कि इनकी क्रॉसिंग कराने पे हमें जो, अ, बेबी मिलेगा वो कैसा होगा, कैपिटल आर स्मॉल are आएगा उसके ऊपर, ठीक है। जब हम इनकी क्रॉसिंग कराएँगे तो बेबी का कैसा आएगा, कैपिटल आर स्मॉल are, यानी कि वो क्या है, बेबी जो है वो क्या है, वो आर एच पॉजिटिव है। इतनी बात आपको समझ में आई। अगर हम इसे वापस से शॉर्ट फॉर्म में डिस्कस करना चाहें तो हम ऐसे कर सकते हैं कि आर एच पॉजिटिव थे पापा और आर एच नेगेटिव थी ममा, और दोनों को जब मिलाया तो कैपिटल आर स्मॉल are बना, जिसकी वजह से आर एच पॉजिटिव हो गया बच्चा भी, ठीक है। तो जो, अ, पापा है वही बच्चा है, बस जो ममा है वो अलग है, ठीक है। अब क्या हुआ, जब ये लेडी प्रेग्नेंट हुई तो इसके साथ तो ऐसा हुआ कि बच्चा जो था वो आर एच पॉजिटिव है ये, और ममा जो है वो आर एच नेगेटिव है। तो जब डिलीवरी होता है तो बच्चे के अंदर का जो, बच्चा का जो ब्लड होता है वो थोड़ा बहुत चला गया ममा में। तो जब ममा में वो ब्लड गया, यहाँ पे मैं आपको बना दूँ, ये हो गई मदर और ये हो गया बेबी। तो जब मदर में इसका ब्लड जो चला गया थोड़ा बहुत, उसके वजह से क्या हुआ, अगर आपके बॉडी में कहीं का और का फॉरेन सब्सटेंस आएगा, फॉर एग्जांपल आपका ब्लड ग्रुप है ए और आपके बॉडी में चला गया बी ब्लड ग्रुप, तो आपका बॉडी तुरंत उसे मारना चाहेगा, अपना दुश्मन समझेगा और उसके खिलाफ क्या बना लेगा, एंटीबॉडी बना लेगा। एंटीबॉडी तो होता ही है पहले से, और उसे मार गिराएगा।
क्योंकि उसके लिए तो फॉरेन सब्सटेंस है। वैसे ही जब बच्चे का ब्लड आया मम्मा के अंदर तो इसके पास तो एंटीबॉडी था, ठीक है, आर एच नेगेटिव के पास एंटीबॉडी था, इसने इन सबको मार गिराया, सबको मार गिराया, ठीक है। अब क्या हुआ, नेक्स्ट बेबी हुआ। सेकंड बेबी में प्रॉब्लम ये आई कि जब इनके अंदर बेबी था तो उसका भी जो ब्लड ग्रुप था वो आर एच पॉजिटिव था, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये आने लगी कि इसका जो बॉडी था ये तो पहले ही आर एच पॉजिटिव वालों को मार चुका था ना, अब उसके खिलाफ वो रेजिस्ट कर रहा था। मदर का जो बॉडी है वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा था बच्चे के आर एच पॉजिटिव को, ठीक है, क्योंकि बॉडी आर एच नेगेटिव था खुद। अब इसके वजह से क्या होता है, वो बच्चे को मारने लग जाता है, मतलब मदर की जो बॉडी है वो खुद ही बच्चे को मारने लग जाती है। इसकी वजह से क्या किया जाता है, बच्चा सेकंड जो डिलीवरी होती है वो हो ही नहीं पाती है और वो बच्चा जो है बार-बार बोलते हैं ना मिसकैरेज हो जाता है, ठीक है। तो इसका कोई तो सल्यूशन होगा, तो इसका एक सल्यूशन है, एक ब्लड, एक इंजेक्शन आता है जिसका नाम है रोगन इंजेक्शन, ठीक है। रोगन इंजेक्शन आता है और ये इंजेक्शन पहले डिलीवरी होने के जस्ट बाद लगा दी जाती है, जिसके वजह से ब्लड वॉल्यूम डिक्रीज़ हो जाता है एंड रेटिकुलेट नेटवर्क बन जाता है थ्रेड का, थ्रेड की तरह एक एलिमेंट का, जिसके वजह से ये जो है ना एंटीबॉडीज़ नहीं बना पाता है। मदर का जो बॉडी है वो एंटीबॉडीज़ नहीं बना पाता है बेबी के बॉडी के खिलाफ, ठीक है। तो वो इंजेक्शन का नाम रोगन इंजेक्शन है और ये जो पूरा जो डिजीज़ टाइप का जो ये प्रोसेस है इसे बोलते हैं erythroblastosis foetalis. एरिथ्रो मतलब आरबीसीज, हमने देखा ना आरबीसी फॉर्मेशन करना, ब्लास्टोसिस मतलब ब्लास्ट हो जाना, आरबीसीज का ब्लास्ट होने की वजह से। फिटालिस, किस फिटालिस मतलब फीटल, यानी कि जो बेबी है वो, ठीक है, तो बेबी का जो है वो आरबीसी ब्लास्ट कर जाता है, आरबीसी वैसे फट जाता है उसका, ठीक है। तो ये पूरा डिजीज़ है। तो ये तो था फर्स्ट पार्ट चैप्टर का। सेकंड पार्ट भी हम लोग जल्दी डिस्कस करेंगे, ये आधे घंटे का हो ही गया है। सेकंड पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे कोगुलेशन ऑफ ब्लड से स्टार्ट करेंगे। Then we have lymph, lymph के बारे में ज़्यादा कुछ है नहीं बताने को। सर्कुलेटरी पाथवेज जिसमें हम ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। कार्डियक साइकिल और ईसीजी यानी कि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ पढ़ेंगे। डबल सर्कुलेशन और कुछ डिसऑर्डर्स है सर्कुलेटरी सिस्टम रिलेटेड, जैसे कि हाइपरटेंशन हो गया, angina, heart failure, heart attack, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। So I hope you guys like this video. अगर अगला जो पार्ट है अगर वो छोटा बनता है तो मैं ज़रूर उससे ही वहीं पे क्वेश्चन आंसर्स आपको सॉल्व करा दूंगी। अगर नहीं हो पाया तो पार्ट थर्ड ज़रूर आएगा for your question answer series.
I hope you guys like this video. Thanks for watching. Please like, comment down kaisa laga, share to the friends who are preparing for MNS 2021. And if you are new to this channel, I'll be really very happy if you take a moment and subscribe to it. Once again, thank you. Bye bye.